अमचा चैनल सब्सक्राइब करानी बेले कॉन्वक लीट करू नमिनी नार वडियो चे नोटिफिकेशन्स मिलवाँ अध्यापक अध्यापिका और मेरे प्यारे छात्रों आप सबी को हिंदी दीन की तहे दील से शुबकामनाएं देती हुँ हिंदुस्तान में भेने वाला हरे व्यक्ति इन शुबकामनाओं का हकदार है क्योंकि हिंदी हमारी दिल की भाषा है हिंदी हमारी दिल की भाषा है जो कश्मिर से लेकर कन्या कुमारी तक संसत से लेकर सडक तक और साहित्य से लेकर सिनेमा तक हर जगह सव्मात का पूल बनाने वाली एक मात्र भाषा है वह है हिंदी भाषा और आज पूरे देश में हिंदी दीन बड़ी धून धाम के साथ मनाया जा रहा है और इस बात का हम सभी को अभिमान है गर्वर है लेकिन आप सभी छात्रों को मैं कुछ सवाल पूछना चाहती हूं 14 सितंबर इसी दीन को हिंदी दीन क्यों मनाया जाता है आप जानते हैं 14 सितंबर को ही हिंदी दीन क्यों मनाया जाता है मैं बता देख्यू हूं 14 सितंबर 1949 को भारतिय सर्वीदान ने हिंदी भाषा को राश्ट्र भाषा और देवनागरी लिपी को राश्ट्र लिपी गोशित किया और तब से 14 सितंबर यह दीन हिंदी दीन के रूप में मनाया जाने लगा हिंदी दिन या हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाने जाने के कुछी ही साल पश्चात अपने भारत देश के कुछ राजनेती कुछ अकरों के कारण हिंदी भाषा को कानूनी तवर पर राश्ट्र भाषा का दरजा नहीं मिला यह पूरे खेट के साथ कहना पड़ रहा है लेकिन राजनेती कुछ अकरों के कारण हिंदी भाषा को बले ही कानूनी तवर पर राश्ट्र भाषा का दरजा नहीं मिला पर जिसे हम कहते हैं राश्ट्र भाषा का दाईत्व वह दाईत्व राश्ट्र भाषा कैसे निबाती है राश्ट्र भाशा वह भाशा होती है जो भाशा अपने पूरे देश में 70 प्रतिशत से भी जादा लोग बोलते हो वह होती है राश्ट्र भाशा राश्ट्र भाशा वह भाशा होती है जो अनपड और पड़े लिके सभी समझ सके प्रयास से बोल सके वह होती है राश्ट्र भाशा राश्ट्र भाशा वह होती है पूरे देश में दैनन्दिन व्योभार की हरे कारिय दप्तरों में जो भाशा इस्तमाल की जाती है वह होती है राश्ट्र भाशा और सबसे महतो पूर्णबाद, राष्ट्र भाषा वह भाषा होती है, जिस भाषा में सम्रुद्ध ऐसा साहित्य हो, वह भाषा राष्ट्र भाषा होती है अब हमें थोड़ा सा यहां गवर करना है जो विशेष्टाएं मैंने राश्ट्र भाषा को लेकर अभी आपको बताई है उस विशेष्टाओं को धान में रखते हुए हम सभी के सामने एक ही भाषा आजाती है वह है हिंदी भाषा वले ही कानूनी तवर पर हिंदी भाषा को राश्ट्र भाषा का दरजा न मिले हो लेकिन अगोशित तवर पर हिंदी भाषा ही राश्ट्र भाषा का दाईत्वन निबा रही है वह कैसे पूरे अपने भारत देश में हिंदूस्तान में सक्तर प्रतिशत से भी जादा लोग हिंदी भाषा बोलते हैं हिंदी भाषा इतनी सरद और मीधी भाषा है जो पड़े लिके अनपड सभी समझ सकते हैं और प्रयास से बोल सकते हैं हिंदी भाषा वह भाषा है हर एक सरकारी कार्यालेव में दफ्तरों में हिंदी भाषा का इस्तमाल किया जाता है और सबसे महतुपूर्णपाद हिंदी भाषा में इतना संब्रुद्ध साहित्य है अगर हमने तय कि हिंदी का पूरा साहित्य हमें पढ़ना है तो हमारी इतना सम्रुद्ध हिंदी का सहित्य है आधीं काल से लेकर अधुनिक काल तक अगर कोई भाषा है तो वह भाषा हिंदी ही है इसलिए हिंदी भाषा अगोशित तवर पर राश्ट्र भाषा का दाईत्व निवा रही है उसकी तुलना में दूसरी ऐसी कोई भाषा ही नहीं जो राश्ट्र भाषा का दर्जा ले सके इसलिए हम सभी अभिमान के साथ कर सकते हैं सरकात या कानून को भी हम या बता सकते हैं अपनी राश्ट्र भाषा अगर कोई है तो वह है वह है कि भाषा बहुत अच्छा और जैसे कि हम सभी हम सभी के पास दो आखे है दो आखों से हम सारा जहां देखते हैं अगर दो आखों से हम पूरा जहां देख सकते हैं तो वैसे दो भाषाओं से हम पूरा जीवन समझ सकते हैं और वह दो भाशा है, पहली अपनी मात्रु भाशा, कौंसी? हाँ, एक अपनी मात्रु भाशा मराईगी आऊ दूसरी अपनी राष्ट्र भाशा हिंदी ये दो भाशाओं का ज्यान अगर हम रखते हैं तो जीवन में बहुत कुछ कर सकते हैं इतनी ताकत इन भाशाओं में हैं भाशा वह माध्यम है जिस माध्यम से हम अपना विचार विनी में कर सकते हैं भाशा वैसे तो मात्रू भाशा से हम बच्पन से ही परिचित हैं मातरु भाशा का ज्यान तो हम सभी को है जब अब थोड़ी हजी मजा की बात आपको बता देती हूँ जब हमें गुस्सा आ जाता है मालवी प्रवुर्टी है गुस्सा आ जाता है हरे को मुझे तो आता है आपको आता है या नि मालवी प्रवुर्की है इसलिए गुस्टा सभी को आता है अब जब हमें गुस्टा आ जाता है तो हम क्या करते है या तो गालिया देते हैं मारफीत करते हैं वैसे तो गालिया देना बहुत बुरी बात है फिर भी कभी कबार गुस्सा आ जाता है तो गालिया देते हैं और ऐसी गालिया जो अपनी मात्रु भशा में इतनी है सामने वाला भेरोशी हो जाता है इतनी है लेकिन हमें ऐसे संस्कार मिले है कि हम सभी के साथ नमरता से पेश आते हैं क्योंकि आपका यह विद्याले है आपके सभी अध्यापक है इतने अच्छे संस्कार आपको दिये है आपके माता पिता आपको इतने अच्छे संस्कार देते हैं हम भाशा की बात कर रहे हैं अग दूसरी बात जो है, अगर आपको किसी के सामने रोब जमाना है, रोब जमाना जानते हैं ना आप, इंप्रेशन जमाना, अगर किसी के सामने आपको इंप्रेशन जमाना है, तो आपको क्या करना है, दो चार एंग्रेजी वाक्य बोल देना है उसके सामने, वह अपने इंप्रेस हो जाएगा किसी पर अगर रोब जमाना है लेकिन मेरे प्यारे छात्रों धान में रखिये अगर किसी को अपने मन की बात बतानी है किसी के दिल के गहराई तक पहुंचना है तो हमें हिंदी भाषा का ही इस्तिमाल करना है क्योंकि हिंदी भाषा दिल को छूट जाने वाली भाषा है हिंदी भाषा में इतनी मीधास है हिंदी भाषास को संस्कृत की बड़ी बेहन कहा जाता है संस्कृत भाषा की बड़ी बेहन कहा जाता है संस्कृत और हिंडी इसमें हमारे भारत देश की संस्कृती चिपी है और अपनी संस्कृती कितनी महान है यह तो हम सभी जानते है अपनी संस्कृती इतनी महान है जो दुर्जन को सज्जन बना देती है दूर्जन को सज्जन बना देती है सज्जन को संत बना देती है संत को अरिहंत बना देती है संत को अरिहंत बना देती है और अरिहंत को सित्त बना देने की ताकत हमारी भारतिय संस्कृती में है और वह संस्कृती हमें हिंदी और संस्कृत भाषा से मिली है इसलिए हमारी संस्कृती का जदन अगर हमें करना है तो हमें हिंदी भाषा को अपनाना है हिंदी भाषा की वर्नमाला अगर आप देखते है तो अर से शुरू होती है और ग्यपर आकर खत्म होती है जो अनपर से शुरू हो जाते है और हिंडी भाषा ज्यानी बना कर छोड़ देती है ऐसी हिंडी भाषा में ताकत है ऐसा हम कह सकते हैं हिंडी भाषा में उसी के आडार पर आजकल हम जैसे कि मेंने अभी आपको कहा संसत से लेकर सडक तक तक और साहिड्य से लेकर सिनेमा तक हर जगह हिंडी भाषा इतनी सरण मीटी भाषा है, जो हिंदी भाषा की या हिंदी फिल्म जो है, आपको फिल्म देखना अच्छा लगता है या नहीं? जो हिंदी फिल्में बनी हुई है, वह किसी न किसी हिंदी किताब पर अधारी थे इसी लिए हिंदी साहित्य सम्रुद है, इसी लिए सिनेमा जगत ने हिंदी का प्रचार और प्रसार बड़ी मातरा में किया है और उसमें मतुफूर्ण बाग हिंदी साहित्य हर एक विदा में लेकर, विदा को लेकर मशूर है और विदा कोई कहानी हो, कोई कविता हो, कोई दोहा हो, कोई शेरोशायरी हो हर एक विदा में हिंदी साहित्य इतना सम्रुद है, जो हमें अपने जीवन में मार्गदर्शक साविक हो सकता है आज हिंदी दीन के अउशर पर सभी छात्रों को मैं केवल इतना कहना चाऊंगी आज आपको एक संकल्प करना है, कवसा संकल्प करना है, हिंदी साहित्य इतना सम्रुद साहित्य है तो उस साहित्य में से रोज आदा घंटा हमें कोई न कोई साहित्य, कोई कविता, कहानी, रेका चित्र, व्यक्टी चरिक्र, जो भी हो उसे पढ़ना है क्योंकि साहित्य हमारे जीवन का मार्ग दर्शक होता है इस जीवन में हमें कैसे जीना है, जीवन को सार्टक कैसे बनाना है, यह हमें साहित्य के माध्यम से पता चल जाता है ऐसे हिंदी भाषा का साहित्य इतना सम्रूद है जो हमें जीने की प्रेवना देता है वैसे हिंदी के जाने माने कभी हरिवां उश्राय बच्चन जो अभीनिता अमिता बच्चन के पिता रहे है और उन्हों ने जो कभीता हिंदी में लिखी है और समस्त मानों को कहा है मानों ये मनुष्य किसी भी कारण से हताश, निराश हो जाता है, मायूस हो जाता है ऐसे में हरिवां उश्राय बच्चन सभी मानों को संभोधित करते हुए कहते है तू क्यों बैट गया है पत्पर धेय न हो पर मग है आगे बस बस दरता चल तू पग आगे पग याने पेर कदम बढ़ाते चले तू बैट न तू चलने वालों के दल में तमाशा बनकर तू क्यों बैट गया है पत्पर मानों कभी हताश, निराश हो जाता है तो उसे प्रेरित करने का कारिय यह साहित्य करता है ऐसा साहित्य जो त्रिवेनियों के माध्यम से भी बहुत कुछ हमें बता देता है हर एक बात से हम मायूस होते है उदास होते है दोस्तने बाते नहीं की तो भी हम उदास होते है मा ने मनपसं सब्जी नहीं बनाई तो भी हम मायूस होते है ऐसे छोटे छोटे बातों से मायूसी बनाए रेकना यह कुछ ठीक नहीं यह इस साहित्य के माध्यम से हमें पता चल जाता है त्री पुरारी एक ऐसे कवी है जो बता देते है हमें चाहे कितना भी घंगोर अंदेरा चाया आस रखना किसी दिन उजाला होगा रात की कोक से ही सुबर जल्म लेती है चाहे कितनी भी मुश्किले क्यों ना आये चाहे कितनी भी मुश्किले क्यों ना आये छोड़ना मत उमीद का दामन ना उमीदी तो मौत है प्यारे ऐसे उमीद के साथ जीने की प्रेरना हमें इन साहित्यत से मिलती है यह साहित्यत इतना समरुद है कि हमें कैसे जीना है जीवन में क्या करना है अपना नाम कैसे कमाना है अपने कॉलेज का नाम अपने स्कूल का नाम कैसे बनाना है अपने माबाप का नाम कैसे रोशन करना है इन सबी बातों की प्रेरना अगर आपको कहां से मिलती है तो साहित्य से है इसलिए आज हिंदी दीन के अउसर पर आपको एक संकल्ब करना है हिंदी साइट्य इतना सम्रुद्य है जो अन्य किसी देशों में आपको यह देखने को नहीं मिल जाएगा ऐसा सम्रुद्य साइट्य अपने हिंदुस्तान में है तो ऐसा साइट्य हमें पढ़ना है ऐसा ज्यान हमें हासिल करना है और अपने जीवन को सार्थक बनाना है उन दोहों से मिलती है कि हमें अपने जीवन में अपना बरताव कैसे रखना है यह पता चल जाता है एक संत कभिर जी का दोहा है ऐसी बानी बोलिये मन का आपा खोई औरन को सीतल करे खुद ही सीतल होई चाक्रो इन दोहों का इस दोहे का अर्ट इतना अच्छा है दोहा आपके समझ में ना आई ना सही लेकिन उसका अर्ट जो है वो जरूर धान में रखना ऐसी बानी बोलिये हमें ऐसे नम्रता पूर्णवानी से सामने वाले से बात करनी चाहिए मन का आपा खोई जिसमें गर्व घमंड अहंकार नहीं होना चाहिए ऐसे नम्रता पूर्णवानी से हमें सामने वाले से बात करनी है जब हम ऐसे नम्रता पूर्णवानी से सामने वाले से बात करते है तो सामने वाला अपनी बातों से संतुष्ट हो जाता है और कोई अपने बातों से संतुष्ट हुआ है या जब अवे पता चल जाता है तो हमें आत्मसूख मिलता है अगर हमें आत्मसूख पाना है तो हमें क्या करना है अपनी वानी में नम्रता होनी चाहिए तो आज यह सीख लेकर आप यहां से जाना है कि अपनी वानी में नम्रता होनी चाहिए हर एक के साथ बाते करते समय नम्रता पूर्ण बाते करनी चाहिए आपके अध्यापक हो, माता पिता हो, परिवार के लोग हो, रिष्टेदार हो हर एक वेक्षी से नम्रता पूर्ण आप बाते आपको करना है, करेंगे ना? मेरी बात आप मालेंगे ना? ठीक है, तो ऐसी चोटी चोटी बातों का ज्यान हमें हिंदी साहिटे से मिलता है और हिंदी फिल्म जो है, उस फिल्म के गीत तो हम कई बार सुनते हैं, मनो रंजन के चवर पर लेकिन उन में से भी कुछ गीत इतने अच्छे होते हैं, जो हमें हम पर हमें जोश पैदा कर देते हैं हमें प्रेवना आ जाती है, ऐसे बहुत से गीत है उन में से यह जो गीत है, जो मुझे जब भी मैं उदास मायूस होती हूँ, इस गीत को सुनती हूँ, अपने आप मुझमें भी जोश आ जाता है वह गीत है दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, मस्ति भरे मन में भोली सी आशा, चांदतारों को चूने की आशा, आसमान में उड़ने की आशा, दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा ऐसे गीत सुनते ही हमें जोश आ जाता है हमें भी कुछ करना है कुछ करके दिखाना है यह बात हमारे मन में आ जाती है और तभी से अपने जीवन की सार्तक्ता की शुरुवात हो जाती है अगर अपनी जीवन को परिपूर्ण बनाना है तो एक ही माध्यम है वह है साहित्यक और भाषा ऐसी हिंदी भाषा है और हिंदी भाषा जो इतनी संभूत है उस भाषा में एक कहानी छोटी सी मैं आपको अभी बताना चाती हूं वैसे समय हो गया है लेकिन कहानी सुनना तो को अच्छा लगता है लगता है या नी लेकिन कहानी सुनने के बाद मैं चाहती हूं आप में से कोई मुझे बताए उस कहानी से आपको क्या सीख मिली है इसलिए कहानी गवर से सुननी है क्योंकि कहानी आपकी है कहानी आप जैसे लड़कों की है और कहानी हमसे निलती जुन एक गाव में कानी गाव से सुनना है एक गाव में दो लड़के रहते थे बहुत अच्छे दोस्त थे जैसे शोले फिल्म के दोस्त क्या नाम है उंता जै और वीरू वैसे दोस्त थे गाव में रहते थे दोनों में बहुत घेरी दोस्ती थी हर जगह कई भी दोनों ही गुगुल मिलकर रहते कभी घुसा करते लेकिन दोनों साथ ही रहते ऐसी घेरी दोस्ती थी उन दोनों में एक दिन क्या हो जाता है दोनों दोस्त आप जैसे दो लड़के बहुत अच्छे दोस्त थे दोनों दोस्त खेलते खेलते गाव के बाहर चले जाते हैं वो छोटा सा गाव था उस गाव के बाहर दोनों चले जाते हैं और आतमी जोली का खेल खेलते खेलते वहाँ एक हाथसा हो जाता है वहाँ उन दो लड़कों में से एक लड़का वहाँ के कुए में गिर जाता है कुआ जानते हैं आप? आप तो बहुत होशियर हैं तो वह लिर्का कुए में जाकर गिरता है लेकिन उसे तेहरना नहीं आता और उसका दोस्त परेशान हो जाता है रोने लगता है हर एक को पुकारने लगता है मेरे दोस्त को बचाओ, मेरे दोस्त को बचाओ ऐसे करकर चिताने लगता है लेकिन वहाँ कोई नहीं रहता जो उसकी मदद के लिए आ जाए वह इतना परेशान होता है कि किसी भी हग पर उसे अपने दोस्त को बचाना है उसे समझ में नहीं आता कि कैसे अपने दोस्त को बचाए तभी उसकी नजर सामने पड़ी हुई एक वाल्डी और रस्ती पर चली जाती है वो क्या करता है दोड़ता हुआ जाता है उस वाल्डी को रस्ती से बांदा हुआ था वैसे ही वो उसे कुए में छोड़ देता है और अपनी दोस्त से कहता है उस वाल्डी को पकड़ कर आ जाना और ऐसे वो पूरी ताकत लगाता है लेकिन वो भी आपके देशा छोटा बच्चा कितनी पूरी ताकत लगाता तो भी दोस्त को उपर खिंचने में उसे सपलता नहीं मिलती बार बार कोशिश करता आखरी बार उसे सपलता मिल जाती है और वह अपने दोस्त को उपर खिंच लेता है वे से बाहर उसका दोस्त आ जाता है दोनों गले मिल जाते हैं बहुत रोते हैं लेकिन उन्हें खुशी है कि उनकी दोस्ती इतनी घेरी है उसने अपने दोस्त की जान बचाई इस बात की खुशी है दोनों गाव चले जाते हैं गाव में लेकिन दोनों परेशान हो जाते हैं अभी सर्वी गाव वालों को घर वालों को परिवार के लोगों को ये कैसे बताए कि एक लरका जो पुवे में गिरा हुआ था उसे दूसरे ने कैसे निकाला वो घर में जाते है गाव में जाते है सभी को पता देते है कि हम खेलते-खेलते अमार एक दोस्त कुवे में गिर गया अब दूसरे दोस्त ने उसे बचा लिया इस बात पर सभी गाव वाले लोग हसते है कोई उस बात पर यकीनी नहीं करता इतना चोटा लड़ता और दूसरे लड़ते को कोई से बाहर कैसे निकल सकता है सबी गाउवाले हसते हैं तो इन दोनों को बहुत पूरा लगता है क्योंकि वो अपनी दोस्ती की मिसाल देना चाहते हैं लेकिन गाउवाले उनकी बाग यह नहीं मानते तबी उस गाउव में रहीम चाचा नाम की एक व्यक्ती थी जो उनकी बात पर यकिन करते हुए कहते है मुझे इन बच्चों पर पूरा यकिन है ऐसा हो सकता है एक लड़के ने छोटे लड़के ने अपने दोस्त को कोई से बाहर निकाला ऐसे हो सकता है गाउवाले कहते है रहीम चाचा आप इन बच्चों के बातों पर यकिन कर रहे है ये कैसे हो सकता है तो रहीम चाचा जो बात बताते है वो कापी महतुपूर्ण है रहीम चाचा बताते है जब उस लड़के को अपने दोस्त को बचाने का कोई सहारा नजर नहीं आ रहा तो वह उसने पूरी ताकक के साथ अपने दोस्त को बचाने की कोशिश की क्योंकि उसके आस पास कोई ऐसे लोग नहीं थे जो उसे बता सके तो ये काम नहीं कर सकता ऐसे कोई लोग नहीं थे इसी लिए उसने अपने दोस्त को बचाया चात्रो इसका मतलब क्या है आप समझ पाए कोई भी काम पूरी ताकत लगाकर आप करते है तो उसमें आपको सपलता मिल ही जाती है केवल हरे कारिय हमें पूरी ताकत के साथ करना है तो आपका कर्तवी क्या है पढ़ाई करना वह भी पूरीक शम्ता के साथ अगर आप पढ़ाई करते हैं तो आप उसमें सफल हो जाते हैं तो पढ़ाई करेंगे ना जब से मैं आपकी इस स्कूल में आई हूँ आप सब मुझे बहुत अच्छे लगे आप में जो बहुत बड़िया स्वागत किया वो तो बहुत अच्छा था और तभी मेरे मन में तभी मेरे मन में आए एक बात आई कि इन मेरे प्यारे चात्रों के लिए मैं क्या कर सकती हूँ कुछ नहीं तो ये दो लाइने आपके लिए जरूर कह सकती हूँ चांद की तरह चमकते रहना फूल की तरह खिलते रहना आप हमेशा आगे बढ़ना यही मेरी मन की तमन्ना चाक्रों आपने बहुत अच्छे से स्वागत किया जो मुझे बहुत अच्छा लगा तो बात कर रहे थे हम सपलता की फूरी तापत लगा कर कोई भी कारिय हम करते है तो उनमें सपल हो जाते है ऐसी कहानी ऐसी हर एक बात हमें साहित्य के माध्यम से पता चल जाती है इसलिए हिंदी भाषा में ऐसा सम्रुद्य साहित्य है जो हमें जीने की प्रेरना देता है जो हमें आगे बढ़ने की प्रेरना देता है जो साहित्य हमें बता देता है जिनकी एक चुनोती है उसका स्विकार करो क्या कमी रह गई देखो और सुदार करो जब तक न हो सपल नीद चैन त्यागो तुन संगर्ष का मैदान छोड मत भागो तुन कुछ किये बिना जैजेकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती इसलिए हमें क्या करना है कोशिश करनी है आगे बढ़नी की इसलिए हम सब आपको यह बात बताते हुए मुझे बहुत खुशी हुई सबसे पहले एनापुरे मैडम जी और मेरी भावी जवगुले मैडम जी उनका शुक्रिया आदा करना चाहती हूँ आपकी वज़े से इतने अच्छे चाक्रों से मैं मिल पाई उनसे बाते कर पाई इसलिए उनके प्रती अपने स्कूल के प्रती भी कृतक यदा ग्यादित करती हूँ और एक कविता जो प्रेरिक करने वाली है वह आप भी मेरे साथ कहेंगे एसे उमीद रखती हूँ और उस कविता के साथ मैं अपने माली को विरांद देती हूँ लेकिन व कविता आप सभी को कहनी है मेरे साथ ये आशून जीन गया तो क्या? नया जूंड लेंगे हमों परिंदे है उड़ना छोड देंगे ये पारावन छूट गया तो क्या नया सागर ढूंड लेंगे हमों कस्तिया नहीं जो तेरना छोड देंगे एक रास्ता मिला नहीं तो क्या नई राहे ढूंड लेंगे हमों उसापीर नहीं जो चलना छोड देंगे ये मकाम नहीं हासिल तो क्या नए खिकाने ढूंड लेंगे हम वो शर नहीं जो अपनी तलाश छोड देंगे हम वो फरिंदे नहीं जो उदना छोड देंगे इस कविता को लेकर अपनी जीवन को आदर्श बनाना और आज की हिंदी दिवस के अवसर पर इतना कहना चाहूंगी एक भाषा है आशा भरी जिसका नाम है हिंदी हिंदी कोई जुबा नहीं देश के माते की बिंदी है यह हिंदी जय खिंद जय खिंदी धन्युवत